चोड़ा सीना बनाना अधिकतर पुरुशों का सपना होता है क्योंकि इससे ही आपके शरीर को बहुत अच्छा शेप मिलता है। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्त। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि सीना चोड़ा करने की वो 5 एक्सरसाइज जो आपको बढ़े और चोड़े चेस्ट बनाने में मदद करते हैं। तो मैं हूँ मुहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं AF Fitness। अगर आप नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चैस्ट बढ़ाने की अपनी साइंज है। यदि आप सही तरीके से कुछ एकसरसाइज टिप्स फॉलो करेंगे तो रिप्ट चैस्ट पा सकते हैं। मैं आपको रिसेच बेक्ट एकसरसाइज के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनको प्रॉपर तरीके से फॉलो करने पर आ बाहरी मसल्स को पेक्टोरल मेजर और इनर मसल्स को पेक्टोरल माइनर कहते हैं। हम चाहें कितनी भी एकसरसाइज करें या बैंच प्रेस करें उसमें हम सिर्फ अपने पेक्टोरल मेजर को ही ट्रेन करते हैं। सिर्फ केबल फ्लाय एकसरसाइज से पेक्टोरल माइनर को स् इसकी गहराई राइट और लेफ्ट चेस्ट की थिकनेस पर डिपैंड करती है। डाइट सुझाव भी जान लेते हैं। यदि आप हैवी चेस्ट बनाना चाहते हैं तो आपको एक्सरसाइज के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा मील भी एड करना होगी। उसके लिए आप एक घंटे पहले उठे और एक घंटे बात सोएं जिससे आपके पास दो एक्स्ट्रा घंटे होंगे। इन दो घंटों में आपको 300-400 कैलोरी एक्स्ट्रा लेना है और साथ ही साथ आपको ज्यादा एक्सरसाइज हफते में दो बार करना होगी जिससे आपके चेस्ट की वीक मसल धीरे-धीरे डेवलप होने लगेगा नमब एक बाबेल बैंच प्रेस बाबेल रॉड में वेट डालकर लिफ्ट करने से आप ज्यादा से ज्यादा वेट से बैंच प्रेस एक्सरसाइज कर सकते हैं इससे आपका पेक्टोरल मेज मसल स्ट्रें होता है और आपका चेस्ट ब बाबेल प्रेस इस एक्सरसाइज में आपकी बैंच का एंगल 45-35 डिगरी उपर की ओर रखें फिर बाबेल में वेट डालकर उसे उपर की ओर लिफ्ट करते हुए धीरे-धीरे नीचे लाएं इससे आपका अपर चेस्ट ट्रें होगा 15,10,8 रेप्स की तीन सेट अपनी कप बाबिक वेट से लगाएं फिर धीरे-धीरे लास्ट सेट तक थोड़ा-थोड़ा वेट बढ़ाएं ज्यादा हैवी वेट लिफ्ट न करें नहीं तो इंजुरी की संभावनाएं बढ़ सकती हैं नमबर 3. फ्लेट बैंच डंबल प्रेस ये एक्सरसाइज भी बैंच प्रेस की केटेगरी में आती है लेकिन इसमें हम बाबेल की जगह डंबल का यूज़ करते हैं फ्लेद बैंच डंबल प्रेस एक्सरसाइज बाबेल की अपेक्षा कठिन है क्योंकि वेटे वाले डंबल को उपर की ओर लिफ्ट करना कठिन होता है। इस एक्सरसाइज में आप फुल मोशन के साथ अपने मसल्स को ट्रेन करते हैं। 15, 10, 8 रेप्स के 3 सेट अपनी कपैसिटी के मताबिक वेट से लगाएं। धीरे धीरे डंबल को उपर लेकर जाएं और वैसे ही नीचे शोल्डर लेवल के थोड़े नीचे तक लेकर आएं और पूरे कंसेंट्रेशन के साथ मसल्स पर वेट फील करते हुए रेप्स पूरे करे इस एकसरसाइज में आपकी बैंच का एंगल 15-20 डिगरी नीचे की और होना चाहिए। फिर बाबेल में वेट डाल कर उसे उपर की और प्रेस करते हुए धीरे धीरे चेस्ट के निचले हिस्से तक लाएं। इससे आपका लोवर चेस्ट ट्रेन होगा। 15, 10, 8 रेप्स के 3 स अपनी कपैसिटी के मुताबिक वेट से लगाएं। फिर धीरे धीरे लास्ट सेट तक थोड़ा थोड़ा वेट बढ़ाएं। नमबर पांच इंकलाइन केबल फ्लाएं। इस एकसरसाइज में आपके पेक्टोरल माइनर मसल स्ट्रेन होंगे। चेस्ट की चोड़ाई बढ दोस्तों अगर इन एकसरसाइज को फॉलो करते हैं तो आपको बड़े और चोड़े चेस्ट प्राप्त होंगे तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे और लोगों में शेयर करे। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए चलता हूँ जाय हिन जाय भारत.